अधार कार्ड खो जाने पर ना हो परिशान इस तरह घर बैठे बिना नमबर के भी मिल जाएगा नया कार्ड नमश्कार दोस्तों आप सभी का हर्दिक स्वागत है हमारे चैनल पर लेकिन अब आपको चिंता करने की कोई जरुवत नहीं है क्योंकि हम आपको बताएंगे कि कैसे आप घर बैठे ही अपने नया अधार कार्ड प्रिंट करवा सकते हैं खास बात यह खास बात तो यह है कि इसके लिए आपको मुवाइल नमबर की भी जरुवत नहीं होगी यून आपको इसमें अधार नमबर जैसी जरुरी जानकारी डालनी होगी इसके बाद जब यह प्रक्रिया पूरी हो जाए उसके 10 दिन बाद नया अधार कार्ड आपके घर पर आ जाएगा इस तरह आपको घर बैठे ही नया अधार कार्ड आसानी से मिल जाएगा U-I-E-D-I की इस सेवा का लाब आप असानी से उठा सकते हैं बता दे कि उचनियाले के निर्देशों के मताविक आप बैंकों, फिटने, फिंटे, कमपनियां, भीमा और मुवाइल वालेट के लिए अधार का प्रियोग करना अनिवारिय नहीं है पहले की तरह अब कमपनियों को EKYC के लिए अधार का प्रियोग नहीं करती हैं हाला की सरकारी योजनाओं जैसे की आईकर रिटन, LPG सबसीडी, पैन कार्ड, वोटर कार्ड, वोटर आईडी कार्ड, पासपोर्ट, पैंशन, राशन आधी के लिए अधार नमबर आज भी बहुत जरूरी है अगर आपके पास अधार कार्ड नहीं है, तो आप इन सेवाओं को लाब नहीं उठा सकते, आगामी वर्षों में आफलाइन अधार कार्ड के प्रियोग को भी मंजूरी मिल सकती है दोस्तों अगर आपको हमारी ये जानकारी पसंद आई तो कमेंट करके हमें जरूर बताएं और हमारे इस वीडियो को लाइक और शेर जरूर कीजिए और आगे भी ऐसी खबरे देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूने क्योंकि हम हर रोज ऐसी खबरे आपके लिए लाते रहते हैं धन्यवाग